Find the value of each of the following using the diagonal method. Fifth part 67 का स्क्वायर निकालना है किस मेथड से? डायगोनल मेथड से। देखिए डायगोनल मेथड में इस तरीके से आपको डायगोनल बना लेने हैं और निकालना किसका था? 67 का। तो देखो ये जो 67 है ना, उसमें 6 को आप यहाँ लिखो और 7 को यहाँ लिखो, इसी तरीके से 6 को यहाँ और 7 को यहाँ। इसका हमें स्क्वायर निकालना था। तो देखो 7 की मल्टीप्लाई 7 से करोगे तो इस कॉलम में लिखना पड़ेगा, इस वाले बॉक्स में, इस वाले में। तो वैसे 7 की 7 से करें तो क्या आता है? 49। तो यूनिट प्लेस को लिखो यहाँ और टेंस प्लेस को लिखो यहाँ। अब देखो 7 की जब 6 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा? 42। तो 2 को कहाँ लिखोगे? इसमें, और 4 को लिखोगे इसमें। अच्छा 6 की जब 7 से करोगे तो आएगा 42। तो 42 में 2 को कहाँ लिखोगे? यहाँ, और 4 को लिखोगे यहाँ। और 6 6 होता है 36, तो यूनिट प्लेस 6 को लिखो इसमें और टेंस प्लेस को लिखो इसमें। क्लियर है? अब देखिए ये जो है ना, ये हम इस तरीके से ऐड करेंगे, इस तरीके से। तो सबसे पहले मैं इसको ऐड करता हूं, तो इसको ऐड करेंगे तो क्या आएगा? देखो 9, ठीक है, 2 और 4 6 और 2 8। तो इस तरीके से ऐड किया तो इसका सम कितना आया हमारा? 8। और 4 और 6 10 और 4 14, तो इस तरीके से ऐड किया तो कितना आया इसका? 6 4 10 और 4 14 की 4, और कैरी 1 कहाँ गया? इस वाले में। तो पहले इसको देखो आप 3 है, 3 में 1 ऐड किया तो क्या आया? 4। तो यहां पर हमारा आंसर क्या आया है? ये 4489। तो ये जो 4489 है वो किसका स्क्वायर है? 67 का स्क्वायर। आई होप आपको समझ में आया होगा, अगर नहीं आया होगा तो एक और करते हैं इसका। देखिए आप, देखिए सिक्स्थ है 86 का स्क्वायर, तो 86 है तो 86 को आप यहां से लिखना चालू करेंगे 8 और इस वाले कॉलम के ऊपर 6, और फिर आप इधर लिखें 8 और इधर 6। तो 6 6 कितना होता है? 36। तो उस 6 को लिखो आप यहां, इन दोनों की मल्टीप्लाई इस कॉलम में आएगी, और 3 को लिखो यहां। अब देखो इस कॉलम में क्या लिखोगे? इसकी और इसकी मल्टीप्लाई, तो वो कितना होता है? 8 6 या 48, तो 8 आएगा इधर और 4 आएगा इधर।
एट एट जा सिक्सटी फोर, तो फोर को कहाँ लिखो यहाँ, और सिक्स को कहाँ लिखो यहाँ, और एट सिक्स जा फोर्टी एट, तो एट इसमें और फोर इसमें। अब आपको कुछ नहीं करना, प्लस करना है। कैसे? इस तरीके से देखो, ऐसे, और यहां पर लिखा सिक्स, एट और थ्री इलेवन और एट नाइनटीन की नाइन, कैरी वन, तो वन वाला ऐसे कैरी लिख लो। और देखो फोर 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 कितना हुआ ट्वेल्व और वन थर्टीन, तो थर्टीन की थ्री, फिर से कैरी वन। अब देखो ये क्या है सिक्स और वन सेवन, तो यही हमारा आंसर है किसका, एटी सिक्स का स्क्वायर का। ठीक है, करते हैं अब नेक्स्ट पार्ट, वो है वन हंड्रेड थर्टी सेवन का स्क्वायर। तो आप क्या करें, वन यहां लिखें, थ्री यहां लिखें और सेवन यहां लिखें। सेम काम आपको ऐसे ही करना है। तो वन इधर, थ्री इधर और सेवन इधर। अब देखो सेवन सेवन से क्या होता है फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन में यूनिट प्लेस इधर और टेंस प्लेस इधर। अब देखो इस बॉक्स में क्या लिखोगे, इसकी और इसकी मल्टीप्लाई, तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, तो यूनिट प्लेस लिखोगे इधर और टेंस इसकी ऊपर वाली में। फिर देखो सेवन वन जा सेवन है ना, अच्छा सेवन यहां लिख दिया, तो इसमें क्या लिखें अब, तो इसमें कुछ नहीं है तो जीरो, क्यों, क्योंकि दो डिजिट में आंसर लेना होता है। तो सेवन वन जा क्या है सेवन, तो ये इस तरीके से, तो सेवन लिख दिया, जीरो इधर। थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन में यूनिट प्लेस इधर और टेंस प्लेस इधर। थ्री थ्री जा नाइन, तो नाइन लिखा, अब इसमें क्या लिखें जीरो। थ्री वन जा थ्री, तो कुछ नहीं बचा तो इधर जीरो। वन की मल्टीप्लाई सेवन से करोगे सेवन, तो इधर जीरो। वन थ्री थ्री जा थ्री, तो इसमें जीरो, और वन वन जा वन, और इसमें जीरो। अब आपको क्या करना है, डायगनली प्लस करने हैं। तो पहला डायगनल देखो, ये देखो इसका क्या आएगा answer nine, one plus four plus one कितना सिक्स, तो ये सिक्स आ गया। अब इसको देखो करो सेवन प्लस टू नाइन और नाइन एटीन, नाइनटीन ट्वेंटी और सेवन ट्वेंटी सेवन की ट्वेंटी सेवन की सेवन, कैरी टू। ठीक है, अब इसको प्लस करो, देखो थ्री और थ्री सिक्स और टू एट, तो यहाँ पर क्या आएगा हमारा एट। अब इधर क्या बचा देखो zero plus one plus zero one, तो वन, और ये तो ज़ीरो है, ऐसे ज़ीरो लिखते हैं, उसका कोई महत्व तो नहीं है, कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। तो यही हमारा क्या है स्क्वायर है। वन थर्टी सेवन का स्क्वायर जो है वो क्या था वन एट सेवन सिक्स नाइन। ठीक है, करते हैं अब नेक्स्ट पार्ट। तो एट्थ है टू फाइव सिक्स का स्क्वायर।
तो देखो पहले लिखोगे टू, फिर लिखोगे फाइव और फिर लिखोगे सिक्स। इसी तरीके से टू, फाइव और सिक्स। सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फाइव ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर। ठीक है, अब आपको डायगनली प्लस कर देने हैं। तो सबसे पहले क्या आता? सिक्स, फिर क्या आता? इनको ऐड करके थ्री, टू और फाइव, फाइव टेन, थ्री थर्टीन और टू फिफ्टीन, तो फिफ्टीन का फाइव और कैरी वन, वन और टू थ्री और वन फोर और वन फाइव, तो इनको ऐड करके क्या आया हमारा? फाइव, और देखो ये बचा वन और plus four five one six, तो ये सिक्स आया और ये ज़ीरो है जिसको लिखना ज़रूरी नहीं है। ये क्या है? टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स का स्क्वायर। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर।